श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। जैसा कि हम सब जानते हैं, पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा की कथा चल रही है और उन्होंने बहुत ही अचूक उपाय इस कथा में बताए हैं जो कि संकट चतुर्थी से जुड़े हुए हैं। तो आइए हम जानते हैं कि दो हज़ार दो हज़ार चौबीस में संकट चतुर्थी माघ महीने की chaturthi kab hai. यहाँ चतुर्थी है उनतीस जनवरी को और इस चतुर्थी को आपको ऐसा कौन सा उपाय करना है जिस उपाय को करने से आपका घर में, आपके घर में धन संपत्ता हर तरह से बढ़ जाएगी और आपके जो काम नहीं हो रहे हैं वह भी होने लगेंगे। पूज्य गुरुजी ने बताया है कि आपके घर में अगर कोई मांगलिक कार्य नहीं हो रहा है, किसी की शादी नहीं हो रही है, आप मकान नहीं खरीद पा रहे हैं या आप कोई वाहन खरीदना चाहते हैं आप या वो वाहन नहीं खरीद पा रहे हैं या किसी की सगाई नहीं हो रही है, तो मंगल कार्य करने के लिए आप संकट चतुर्थी के दिन एक छोटा सा उपाय कर सकते हैं जो कि पूज्य गुरुजी ने इस कथा में बताया है। उन्होंने बताया है संकट चतुर्थी, इस संकट चतुर्थी को तिलकुटा चतुर्थी भी कहा जाता है और तिल चौथ भी कहा जाता है। तो आपको यह उपाय करने के लिए क्या करना है, संकट चतुर्थी के दिन आपको सबसे पहले तो व्रत रखना है और अगर आप व्रत नहीं रख सकते हैं तो भी आप यह उपाय कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, तिल के लड्डू ले लेने हैं, पांच लड्डू आपको लेने हैं छोटे-छोटे तिल के। उसके बाद आपको अड़तीस मूंग के दाने ले लेने हैं, आखे मूंग के दाने लेने हैं आपको हरे। और इस सामग्री को आपको किसी भी अपने नजदीकी शिवालय जाकर जहां गणेश जी का स्थान होता है उस स्थान पर चढ़ा देना है। और आपको गणेश जी से कहना है कि जो भी हमारी विपत्ति है उसको हर लीजिए और हमारा हर तरह से मंगल कार्य में सहयोग करिए। और उन पांच लड्डुओं में से आपको एक लड्डू अपने साथ अपने घर ले आना है। और जो आपने मूंग के दाने चढ़ाए हैं उस मूंग के दानों में से भी आपको पांच दाने अपने घर ले आने हैं। और अगर आपके घर में कोई मांगलिक कार्य नहीं हो रहा है, किसी की शादी के लिए आपने यह उपाय किया है, तो उस व्यक्ति के हाथ से उन पांच के मूंग के दानों को आपको किसी नदी में प्रवाहित करा देने हैं। और अगर आप किसी वाहन के लिए यहाँ कार्य करते हैं तो आपको अपनी जेब में वहाँ पांच मूंग के दाने रख लेने हैं। और जब भी आप वाहन खरीदने जाएं या मकान खरीदने जाएं या कोई भी मांगलिक कार्य करें तो उन दानों को अपने साथ ले जाना है। और उस लड्डू का प्रसाद आपको सबके अपने घर वालों के साथ मिलकर ग्रहण कर लेना है। तो अगर आपको यहाँ उपाय संकट चतुर्थी का यहाँ छोटा सा उपाय अच्छा लगा हो तो आप जरूर करिए। पूज्य गुरुजी ने बताया है कि संकट चतुर्थी जो कि जिसको तिलकुटा चौथ भी कहते हैं, यहाँ साल में एक बार आती है और यह साल की सर्वप्रथम चतुर्थी होती है और सबसे बड़ी चतुर्थी होती है और सबसे बड़े बड़े महीने में माघ महीने में यहाँ कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को आती है जो कि इस बार उनतीस जनवरी को आई है।
तो अगर आप यहाँ उपाय करते हैं तो आपको बहुत फायदा मिलेगा। और अगर आपके घर में चूहे हैं और आपको उन, आप उनको नहीं मारना चाहते हैं, अगर आप सोचते हैं कि चूहे मारने से आपको हत्या का पाप लगेगा, तो आप यहाँ उपाय कर सकते हैं। इस उपाय को करने से आपके घर में चूहे भी खत्म हो जाएंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।